Hello friends, very welcome to you all. आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि house rent allowance इसकी मीनिंग क्या होती है और साथ ही साथ सैलरी हेड के अंदर आपको कैसे मिलेगी इसकी Exemption. तो मैं आपको बताने वाला हूं कि HRA क्या होती है और इसकी Exemption कैसे कैलकुलेट की जाती है income tax act या सैलरी चैप्टर के अंदर। तो आइए सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं हम लोग कि आखिर Allowance क्या होती है। What do you mean by allowance? देखिए, Allowance बेसिकली क्या होता है? Allowance बेसिकली एक तरह का इन कैश पेमेंट है, ऐसा पेमेंट जो आपको दिया जा रहा है किसी और पर्पस के लिए। आपको बेसिक सैलरी तो मिल ही रही है, लेकिन आपको उसके अलावा कुछ Allowance दिया जा रहा है, मतलब इन कैश दिया जा रहा है लेकिन किसी और पर्पस के लिए। जैसे मैंने कहा कि आप हमारे यहाँ काम करने आते हो, आप अपने घर से दूर आते हो, आपके पास यहाँ रहने को घर नहीं है, आप रेंट पे रहते हो, तो ऐसा कर लेते हैं, मैं आपको बेसिक सैलरी दूंगा ही दूंगा, साथ ही साथ मैं आपको रेंट के लिए अलग से कुछ पैसे दूंगा। अब जो मैं आपको रेंट के लिए अलग से पैसे दे रहा हूँ, ये सैलरी का तो पार्ट है क्योंकि एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को दे रहा है और यहाँ पे प्रिंसिपल एजेंट का रिलेशनशिप फॉर्म कर जाता है। तो मैंने आपको कुछ पैसे दिए, ये है HRA, क्योंकि मैंने आपको रहने के लिए कुछ पैसे दिए हैं, एज ए रेंट मैं आपको कुछ इनकम बढ़ा के दे रहा हूँ। मैंने आपको कहा कि मैं आपको मेडिकल Allowance दे रहा हूँ कुछ, अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप जाओ हॉस्पिटल, उसका जो खर्चा होगा या जो भी पोर्शन ऑफ खर्चा होगा, एक्सपेंस होगा, वो मैं बियर करूँगा। तो मैंने आपको कुछ पैसे दिए इन कैश में, किस पर्पज़ के लिए? मेडिकल पर्पज़ के लिए। तो Allowance क्या होता है? Allowance basically in general in cash payment होती है, इन कैश पेमेंट। और ये पेमेंट किसी पर्पज़ के लिए आपको मिलेगी, कोई स्पेसिफिक पर्पस होगा आपका, किस पर्पस के लिए आपको मिल रही है Allowance. अब जो भी वो पर्पस होगा उस पर्पस के साथ हम लगा देंगे Allowance. अगर मैंने आपको कहा कि मैं आपको हाउस रेंट के लिए कुछ पैसे दे रहा हूँ, तो मैं कहूँगा कि वो क्या है, वो है house rent allowance. अब देखो यहाँ पे दिक्कत क्या होती है कि मान लेते हैं ये है ऑनर, ये ऑनर है और ये इसका एम्प्लॉय है। अब एम्प्लॉय ऑनर के यहाँ काम करने आता है तो वो अपने घर से, अपने होम से बहुत दूर है, तो वो ऑनर के पर्पज़ के लिए, ऑनर के लिए वो उतना दूर आके काम कर रहा है, तो ऑनर की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो उसको कुछ पैसे बढ़ा कर दे, क्योंकि वो अपने घर से दूर है, उसके एक्स्ट्रा खर्चे है, वो रेंट पे रहता है। तो ऑनर की जिम्मेदारी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एम्प्लॉय को कुछ पैसे एक्स्ट्रा दे। अब अगर वो कुछ पैसा एक्स्ट्रा दे रहा है और आप उस पर income tax काटोगे, उस पर income tax डिडक्ट करोगे, उसको सैलरी में इंक्लूड करोगे, तो ये एक बहुत दिक्कत वाली बात है। तो हम बोलते हैं कि ऑनर भी सही काम कर रहा है, एम्प्लॉय को कुछ पैसे बढ़ा कर दे रहा है, तो हम भी कुछ रिलीफ करेंगे। हमने रिलीफ किया कि जो बेसिक वेज होती है उस पर तो हम पूरा income tax act लागू करते हैं, अगर स्लैब के ऊपर है तो हम income tax डिडक्ट करते हैं। लेकिन अगर आप अपने एम्प्लॉय को रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए उसे HRA देते हो, house rent allowance दे रहे हो, मतलब कि उसको कुछ पैसे एक्स्ट्रा दे रहे हो क्योंकि वो घर से बाहर आके रहता है, तो हमने भी कहा कि अगर आप कोई अच्छा काम कर रहे हो तो उस इनकम पे पूरा टैक्स नहीं कटेगा, हम कुछ Exemption आपको देने वाले हैं। अब वो Exemption कितनी होती है वो हम सीखेंगे इस वीडियो में। तो आपने समझा बेसिकली पूरी कहानी क्या है। पूरी कहानी यह है कि एम्प्लॉयर के लिए अपना घर छोड़कर काम करने आता है और एम्प्लॉयर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो एम्प्लॉय को एक्स्ट्रा मनी दे क्योंकि वो अपने एक्स्ट्रा खर्चे को रिकवर कर सके, अपने रेंट को रिकवर कर सके। अब ऐसा करने पर गवर्नमेंट अगर मोटिवेट नहीं करेगी तो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को क्यों देगा HRA या एम्प्लॉय क्यों लेगा HRA। तो बोला गया कि हम HRA पे पूरी तरह से income tax act लागू नहीं करेंगे, कुछ Exemption आपको ज़रूर देंगे। ये इसकी पूरी कहानी है। और अब हम आते हैं कि आखिर कैसे निकाला जाए Exemption. सबसे पहले बात कर लेते हैं कि सर आखिर सेक्शन क्या है Exemption का। देखो मैं आपको पहले एक बात क्लियर कर दूं, income tax act में पूरी Exemption लिखी गई है सेक्शन नंबर 10 के अंदर। सेक्शन 10 में आपको सारी Exemption मिलेगी, सारी की सारी Exemption. तो ये भी सेक्शन 10 में फॉल करता है, सेक्शन 10। लेकिन सब सेक्शन क्या, और आपको सेक्शन का पता होना बहुत ज़रूरी, इससे आपकी इमेज अच्छी बनती है एग्जामिनर के सामने। तो सेक्शन है section 10 13 capital A। Section 10 13 capital A आपको बताएगा कि exemption on house rent allowance. तो सेक्शन 13A आपको Exemption बताने वाली है कि कितना Exemption आपको मिलेगा आपके HRA में। अब हो क्या रहा है कि HRA आपके लिए इनकम है, वेज इनकम है, क्योंकि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को दे रहा है तो आपके basic में ऐड होनी है, लेकिन कितनी होनी है वो बताएगा 10 13A। या हम ये बोले कि 10 13 आपको बताएगा कितनी नहीं होनी है, उसको हम हटा देंगे साइड, बाकी अमाउंट हम इसको इंक्लूड कर देंगे। पहले मैं आपको बताऊं एक चीज़, जैसे आपको जो भी HRA मिल रही है, HRA received, जो भी आपको HRA मिल रही है वो पहले तो आप इंक्लूड करोगे अपने सैलरी के अंदर, उसके बाद इसमें हम माइनस कर देंगे, कुछ अमाउंट आपको Exemption मिलने वाली है क्योंकि ये एक अच्छी बात है, तो हम माइनस करेंगे इसमें से सेक्शन 10 कैपिटल 13 कैपिटल A, हम इसको माइनस कर देंगे और जो अमाउंट आएगा सिर्फ वही ऐड होगा आपके basic सैलरी में। तो ये इतनी सी बात है, याद रखिएगा HRA receive add होती है लेकिन उसमें से कुछ आपको Exemption मिल जाएगी उसको माइनस करने के बाद। अब आते हैं अपने वीडियो पे और जानने की कोशिश करते हैं कि कितनी Exemption आपको मिलने वाली है और किस किस केस में मिलने वाली है और किन किन को मिलने वाली है। तो आइए अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है Akash Kumar Chauhan और आप मेरे साथ देख रहे हो आपका अपना यूट्यूब चैनल Exam Bell. इसी बात पे keep subscribe my channel and the bell icon for getting more updates. Let start friend.
वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात आपसे और कह देता हूँ, इस चैनल पे आपको income tax की सारी वीडियो मिलने वाली है, लाइन बाय लाइन मिलने वाली है, इसीलिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। आपको इस चैनल पे income tax की सारी पूरी वीडियो, पूरी प्लेलिस्ट मिलने वाली है इस चैनल के ऊपर। साथ ही साथ आपको बहुत सारे कोर्सेज एक ही चैनल पे मिल जाते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स, जैसे कि अकाउंटेंसी, जैसे कि FM, जैसे कि ऑडिट, जैसे कि income tax. तो आपको बहुत सारी वीडियो मिलने वाली है इस चैनल के ऊपर, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। तो आइए अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कैसे निकालेंगे Exemption. तो देखिए, बोला गया कि इन सब में से जो कम होगा वो Exemption मिल जाएगी। Whichever is lower is allowed as exemption. इनमें से जो कम होगा वो आपको Exemption के तौर पे अलाउ कर दिया जाएगा as per section 10(13A capital A। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला, जो सबसे पहली चीज़ लिखी गई थी वो लिखी गई थी HRA received, कि आपको कितनी HRA received हुई है, पहली बात तो वो। दूसरी बात बोली गई है rent paid minus 10% of salary. आपने कितना Rent paid किया उसमें से अपनी सैलरी का 10% डिडक्ट कर दो, जो अमाउंट आएगा वो इन दोनों में से। अब थर्ड बात, जो तीसरी बात है वो है 40% slash 50% of salary. कहीं कहीं 40% होने वाली है और कहीं कहीं 50% ऑफ सैलरी होने वाली है। इन तीनों में से आप जब तीनों अमाउंट कैलकुलेट करोगे कितना HRA मिला, rent paid minus 10% salary करने के बाद आपको क्या अमाउंट मिल रही है, 40% या 50% as the case may be, जब आप निकालोगे तो आपको कितना अमाउंट आ रहा है। उन तीनों को कैलकुलेट करने के बाद उन तीनों में से जो कम होगा वो एज ए Exemption आपको अलाउ कर दी जाएगी। मतलब कि हम यहाँ लिखेंगे HRA received और माइनस करेंगे जो इन तीनों में से कम हो। अब कई बार क्या होता है कि HRA receive ही सबसे कम आ जाता है, तो लोग बोलते हैं कि HRA receive plus किया और HRA receive minus कर दिया, फ़ायदा क्या हुआ? आपको यहाँ कुछ सोचना नहीं है क्या फ़ायदा क्या घाटा, आप सिंपली खाली क्या करोगे, HRA receive plus करोगे और माइनस कर दोगे जो भी इन तीनों में से कम होता है। हो सकता है HRA receive कम हो, हो सकता है rent paid minus 10% of salary कम हो, या हो सकता है 40% या 50% of salary as a case में भी वो कम हो। हम उसे सिंपली माइनस कर देंगे अपने HRA receive में से, क्योंकि ये अलाउ हो जाएगी as exemption under section 10(13 capital A। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिक्कत क्या है, दिक्कत यहाँ पे ये आती है कि सैलरी मतलब क्या सर, अब मैं आपको एक बात बता दूं कि सैलरी चैप्टर के अंदर सैलरी की डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग है हर केस में। वैसे ही HRA के केस के लिए भी सैलरी की एक अलग डेफिनेशन बताई गई है कि सैलरी में हम क्या क्या इंक्लूड करेंगे। सैलरी में इंक्लूड होगा बेसिक वेज, मतलब कि बेसिक सैलरी, जरूरी नहीं वेजेस लिखें आप, बेसिक सैलरी या बेसिक वेजेस जो भी है, plus dearness allowance. Dearness allowance add होगी, लेकिन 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 सिर्फ और सिर्फ forming the part of retirement benefit, forming the part of retirement benefit. हम सिर्फ वही DA add करेंगे जो forming the part of retirement benefit होगी, मतलब पूरा DA add नहीं होने वाला है। अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिकली लिखा होगा कि DA is the forming the part of retirement benefit तो ही आप ऐड करोगे, नहीं तो आप नहीं ऐड करोगे। अगर आप फिर भी ऐड करते हो तो आप स्टार मार्क लगा कर कह के आओगे, नोट लगा के आओगे कि ये DA हम forming the part of retirement benefit assume कर रहे हैं। क्लियर है? Basic salary plus dearness allowance which is the forming part of retirement benefit plus fixed percent of turnover. Fixed percent of turnover अगर दिया हुआ है तो उसको आप ऐड करोगे। यहाँ पे एक बात और याद कर लें, अगर फिक्स्ड परसेंट दिया हो तो ही करेंगे, अगर अमाउंट कैलकुलेट करके आपको दे दी गई है तो आप उसे इंक्लूड नहीं करोगे। जो लिखा गया है आपके सेक्शन के अंदर आप खाली उससे ही फॉलो करोगे। हम खाली बेसिक सैलरी ऐड करेंगे, Dearness Allowance ऐड करेंगे जो forming part of retirement benefit होगी। साथ ही साथ हम खाली वही टर्नओवर का परसेंटेज ऐड करेंगे, अमाउंट ऐड करेंगे जो परसेंटेज फॉर्म में, फिक्स्ड परसेंटेज फॉर्म में दिया गया होगा। अगर आपको अमाउंट कैलकुलेट करके दे दिया गया है, फिक्स्ड परसेंटेज फॉर्म में नहीं दे दी गई है, तो उससे आप इंक्लूड नहीं करोगे। क्लियर है? यही आपकी सैलरी है, इसी का आप 10% निकालोगे और इसी का आप 40% या 50% कैलकुलेट करोगे। अब बात यहाँ पे अटकती है कि सर 40% और 50% कहाँ पे, तो मैं आपको बता दूं कि 50% सिर्फ और तो सबसे पहले हो गई Delhi. मैंने कहा है Delhi, Delhi NCR metro city नहीं है। आपको कई बार कंफ्यूज करने के लिए गुड़गांव, गाजियाबाद ऐसे एग्जाम्पल दिए जाएंगे, लेकिन आप गुड़गांव और गाजियाबाद में 40% ही अप्लाई करके आओगे, ना कि 50%, क्योंकि वो Delhi NCR में काउंट होती है ना कि Delhi में। हम सिर्फ लेंगे Delhi, क्योंकि मेट्रो सिटी में बोला गया है सिर्फ Delhi, not the part of NCR, only Delhi. Second है Kolkata, थर्ड है Mumbai, और फोर्थ है Chennai. तो हम बोलते हैं कि 50% खाली हम कहाँ अप्लाई करेंगे, 50% हम खाली अप्लाई करेंगे Delhi में, Mumbai में, Kolkata और Chennai. Delhi एनसीआर इसके अंदर फॉल नहीं करती है, ये आपको बात याद रखनी होगी। अब आप फिर से देखिए, एक क्विक रिवाइज करते हैं। HRA क्या है? HRA वो इन कैश पेमेंट है जो आपका एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को देता है किसी पर्पस के लिए। हम पढ़ रहे हैं HRA। HRA क्या है? हम बोलेंगे ये वो इन कैश पेमेंट है जो एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय को for the purpose of house rent के लिए देता है। हमने कहा ठीक है, हमने कहा जी अच्छी बात है, तो इस पर income tax नहीं कटना चाहिए। तो गवर्नमेंट कहती है टैक्स तो डिडक्ट होगा, लेकिन आपको कुछ रिलीफ दे दी जाएगी। कितनी रिलीफ मिलेगी? बोला गया अंडर सेक्शन 10(13 कैपिटल ए में जाके पता कर लो कितनी मिलेगी। बोला गया कि सबसे पहले इन तीनों जो कम होगा वो आपको एज ए Exemption अलाउ कर दी जाएगी। सबसे पहला था HRA received, जितना आपको मिला हो सकता है वो पूरा पूरा आपको एज ए Exemption अलाउ कर दिया जाए। दूसरा बोला गया rent paid minus 10% of salary, और थर्ड बोला गया 40% या 50% as the case may be of salary. सबसे पहले बात उठती है कि चलो इन दोनों जो कम होगा वो हम एज Exemption अलाउ कर देंगे, लेकिन सर सैलरी मतलब क्या? तो हमने कहा salary means basic salary plus Dearness allowance which is the forming part of retirement benefit plus percentage base commission, plus percentage base commission. ठीक है, यहाँ पे कमीशन आप मैं लिखना भूल गया था, कमीशन, ठीक है, plus percentage base commission add करेंगे, लेकिन सिर्फ और सिर्फ फिक्स्ड परसेंटेज बेस कमीशन, उसके अलावा कुछ भी नहीं। फिर बात उठती है सर 40% और 50% ऑफ सैलरी कहाँ पे ऐड करेंगे सर, कहाँ पे इंक्लूड करेंगे? तो हमने कहा कि 50% सिर्फ और सिर्फ Delhi, Mumbai, Kolkata, Chennai, इसके अलावा कहीं पे भी नहीं। Delhi एनसीआर इसमें इंक्लूड नहीं होगी, ये बात आपको याद रखनी होगी। क्लियर है? तो सैलरी मतलब क्या है? सैलरी मतलब basic wages, Dearness allowance with the forming part of retirement benefit plus percentage based commission, लेकिन याद रखिएगा फिक्स्ड परसेंटेज बेस्ड कमीशन, उसके अलावा कुछ भी नहीं। अगर आपको कमीशन निकाल के दे दिया गया है तो उसे हम इंक्लूड नहीं करने वाले। ये आपकी पूरी वीडियो है HRA के ऊपर। अगर आपको HRA की वीडियो समझ में आ जाती तो लाइक करके मुझे बता दीजिएगा कि आपको वीडियो समझ में आ गई है। अगर कोई डाउट है फिर भी मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपके कमेंट को रिस्पॉन्ड करूंगा, वहीं पे आपकी डाउट को क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको बहुत सारी लेटेस्ट वीडियो मिलने वाली है हर दिन रेगुलर बेसिस पे। अब मिलते हैं एक नई वीडियो पे, तब तक के लिए thank you and have a nice day.